हेलो फ्रेंड्स, तो आज की जो हमारी वीडियो है वो है हमारी DIKSHA App के ऊपर। इस ऐप के थ्रू हम आपको बताएंगे कि जो आपने DIKSHA App है उसको आपने अपने मोबाइल में कैसे इंस्टॉल करना है और कैसे आपने इसमें रजिस्ट्रेशन करना है। तो वीडियो शुरू करने से पहले प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें हमारे यूट्यूब चैनल ileana tech को, और ऐसे ही लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को। तो इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि जो आपकी जो DIKSHA App है, इस ऐप के थ्रू आप कैसे घर बैठे कोविड नाइन्टीन के ऊपर ट्रेनिंग ले सकते हो और आपने कैसे इसको आपने अपने मोबाइल में इंस्टॉल करना है और आपने कैसे इसमें अपने रजिस्ट्रेशन है वो आपने करवानी है। तो चलिए शुरू करते हैं हम आज की वीडियो को। तो यहाँ पर सबसे पहले आप क्या करते हैं कि अपने जो प्ले स्टोर है वहाँ पर हम जाएंगे। तो यहाँ पर हम ओपन करेंगे प्ले स्टोर को। तो जैसे मैंने प्ले स्टोर को ओपन किया तो यहाँ पर आप क्या करोगे, सर्च करोगे DIKSHA App. तो जैसे हम DIKSHA App को ऊपर ओपन करेंगे, यहाँ पर हमारे पास ऑप्शन आ जाएगा इंस्टॉल का। तो हम यहाँ पर इसको क्या करेंगे, इंस्टॉल करेंगे। तो ये डिपेंड करेगा आपके नेटवर्क के ऊपर, जितना फास्ट आपका नेटवर्क होगा उतनी जल्दी आपकी जो ऐप है वो इंस्टॉल हो जाएगी। इस ऐप का जो साइज़ है अप्रोक्सीमेटली आपका जो ट्वेल्व एम बी है उसके आसपास है। तो जैसे कि हम देख सकते हैं कि हमारी जो DIKSHA App है ये इंस्टॉल हो चुकी है। अब यहाँ पर हमारे पास क्या ऑप्शन आ रहा है ओपन का, तो हम यहाँ पर क्या करते हैं, इसको ओपन के ऊपर क्लिक करते हैं। जैसे मैंने ओपन के ऊपर क्लिक किया, हमारे पास जो DIKSHA का जो इंटरफेस है वो आपके सामने डिस्प्ले हो जाएगा। तो यहाँ पर लिखा हुआ है सबसे पहले कि आपने जो अपनी लैंग्वेज है उसको आप चूज़ कीजिए। तो जिस भी लैंग्वेज में आप इजीली इसको देखना चाहते हो तो उस इस लैंग्वेज को आप क्या कर सकते हो, यहाँ से आप सेलेक्ट कर सकते हो। जैसे कि मैं यहाँ पर इंग्लिश सेलेक्ट करता हूँ। इंग्लिश सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर हम क्या कहते हैं, इसको कंटिन्यू करते हैं। कंटिन्यू करने के बाद यहाँ पर वो पूछ रहा है कि welcome to DIKSHA, you are a teacher, क्या आप टीचर हो? देखिए यहाँ पर टीचर का मतलब, अगर आप टीचर हो तो आपने इसका मतलब ये नहीं कि आपने यहाँ पर इसको चेक करना है। इसका मतलब ये है यहाँ पर कि आपने यहाँ पर अगर टीचिंग पर्पज़ के लिए इसको यूज़ करना है, आप टीच करवाना चाहते हो बच्चों को, then फिर आप यहाँ पर आप क्या करोगे, क्लिक करोगे। अगर आप स्टूडेंट हो तो आप स्टूडेंट के थ्रू आप क्या कर सकते हो, इसमें लॉगिन कर सकते हो। तो अभी जैसे कि हमने एज ए कोविड नाइन्टीन के ऊपर ट्रेनिंग लेनी है, तो उसके रिगार्डिंग जो हमने एज ए वॉलंटियर के तौर पर हमने उसमें अपने लॉगिन करना है, तो वहाँ पर हम क्या करेंगे, अदर के ऊपर। तो आपने कहाँ पर क्लिक करना है, अदर के ऊपर। तो हम अदर के ऊपर क्लिक करेंगे एंड then वो आपसे पूछेगा Q R code. Q R code आपके पास नहीं है तो आप यहाँ नीचे देखिए, आप यहाँ पर अपना बोर्ड सेलेक्ट करोगे। बोर्ड पे आप सबसे पहले सेलेक्ट करोगे igot हेल्थ। तो आपने क्या सेलेक्ट करना है, igot हेल्थ। यहाँ पर आप क्या करोगे, इसको सबमिट करोगे। सबमिट करने के बाद वो आपसे पूछेगा आपका मीडियम, देन वो आपसे पूछेगा आपकी क्लास। तो जो मीडियम है हमारा वो हम हिंदी और इंग्लिश दोनों रखते हैं। एंड then यहाँ से आपसे वो पूछ रहा है क्लास। तो क्लास आपकी कौन सी है, कि आप डॉक्टर हो, आप नर्स हो, आप वॉलंटियर हो, हाइजीन वर्कर हो, पुलिस हो, सिविल डिफेंस ऑफिसर हो, ए एंड एम हो या अदर स्टेट ऑफिशियल हो, जो भी आप हो, तो यहाँ पर आप सेलेक्ट करोगे। तो हमारे केस में जो हम जो टीचर्स हैं उन्होंने क्या करना है, अदर स्टेट ऑफिशियल, यहाँ पर आपने क्लिक करना है अदर स्टेट ऑफिशियल के ऊपर। एंड then आपने क्या करना है, सबमिट कर देना है। जैसे आप सबमिट करोगे तो आप क्या करोगे, इसको कंटिन्यू करोगे।
कंटिन्यू करने के बाद देखिए हमारे पास यहाँ पर आपका जो इंटरफेस है वो आपका ओपन हो चुका है। यहाँ पर आप देख सकते हो कि जो आपकी जो बुक्स हैं यहाँ पर लिखा हुआ boards is adding books, see more books and content. तो आप यहाँ से डायरेक्ट सर्च भी कर सकते हो about COVID nineteen and then यहाँ से आप क्या कर सकते हो, अपना जो मीडियम है वो मीडियम आप सेलेक्ट कर सकते हो। इंग्लिश मीडियम है, हिंदी मीडियम है, असम मीडियम है, तो जो भी आपका मीडियम है। देखिए यहाँ पर आपके पूछ रहा है वो ट्रेनिंग, तो आपने कहाँ पर जाना है, ट्रेनिंग पर जाना है। तो जो भी आपने ट्रेनिंग लेनी है, ट्रेनिंग लेने से पहले ट्रेनिंग लेने से पहले आपने क्या करना है, यहाँ पर देखिए यहाँ पर वो बोल रहा है लिमिटेड आपको एक्सेस है अभी। अगर आप इसको अनलिमिटेड एक्सेस करना चाहते हो तो आपको यहाँ पर लॉगिन करना पड़ेगा। लॉगिन करने के लिए आपको यहाँ पर करना पड़ेगा रजिस्टर। तो यहाँ पर मैं लॉगिन के ऊपर क्लिक करता हूँ तो ये जो DIKSHA App है वहाँ पर आपका जो इसका पोर्टल है वो आपका ओपन हो जाएगा। और वहाँ पर अगर तो आप इसके पहले से ही कोई मेंबर हो तो आप यहाँ से आप, आप आईडी पासवर्ड पाके इसमें लॉगिन कर सकते हो। जैसे कि आपने अभी हमने यहाँ पर एज ए न्यू रजिस्टर करना है तो आप यहाँ पर देखिए नीचे लिखा हुआ है रजिस्टर हेयर, तो आप यहाँ पर रजिस्टर हेयर के ऊपर क्या करोगे, क्लिक करोगे। तो जैसे आपने रजिस्टर हेयर के ऊपर क्लिक किया तो यहाँ पर आपके सामने ये पोर्टल आ जाएगा। यहाँ पर आप क्या करोगे, अपना नाम लिखोगे। अपना नाम सेलेक्ट करता हूँ ileana tech, एंड then मैं यहाँ पर अपना जो मोबाइल नंबर है वो मोबाइल नंबर यहाँ पर मैं फिल करता हूँ। एंड then मैं जो पासवर्ड है, देखिए जो पासवर्ड आपका होगा वो आपका मिनिमम एट करेक्टर का होगा और उसमें numerical, lower case, upper case और स्पेशल करेक्टर, ये सारे के सारे क्या होंगे, इंक्लूड होंगे। तो मैं यहाँ पर आपको एक डेमो देता हूँ। तो इसका जो पासवर्ड है हम रखते हैं हैश, एक कैपिटल लेटर, बाकी small letter, hash demo one two three four five. तो इसमें न्यूमेरिक भी हो गया, स्मॉल लेटर भी हो गया, अपर लेटर भी हो गया और आपका एक स्पेशल करेक्टर भी हो गया। कंफर्म करता हूँ मैं पासवर्ड को, hash demo one two three four five. And then यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, इसको I understand करता हूँ एंड then मैं इसको क्या करता हूँ, रजिस्टर करता हूँ। जैसे मैं रजिस्टर के ऊपर क्लिक करूँगा मेरे मोबाइल पे एक वो ओटीपी मांगेगा कि आपका जो एक ओटीपी है वो आपके मोबाइल नंबर पर आएगा एंड then वो वैलिड होगा आपका थर्टी मिनट के लिए। तो जैसे हमारे पास वो ओटीपी आएगा हम यहाँ पर क्या करेंगे, इसको फिल करेंगे ओटीपी को। अगर आपके पास ओटीपी रिसीव नहीं हो रहा है तो हम रीसेंड ओटीपी के ऊपर क्लिक करके आप क्या कर सकते हो, फिर से उसको मंगवा सकते हो ओटीपी को। जैसे कि मेरे पास ओटीपी आ चुका है तो यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, ओटीपी लिखता हूँ eight nine three two five one, eight nine three two five one. तो यहाँ पर मैं लिखता हूँ eight nine three two five one और मैं इसको क्या करता हूँ, सबमिट करता हूँ।
जैसे मैं सबमिट करूँगा, जो मेरी DIKSHA App है उसका जो मेन पेज है वो फिर से आपका ओपन हो जाएगा, उसका जो पोर्टल है वहाँ पर ये ऑटोमेटिकली उसको लॉगिन कर देगा। तो यहाँ पर देखिए जैसे ही मैंने ओ टी पी फिल किया, यहाँ पर आ गया कि वेरिफिकेशन जो है आपकी जो सक्सेसफुल हो चुकी है and then login to continue. तो मैं अपना मोबाइल नंबर फिल करके, पासवर्ड फिल करके यहाँ पर क्या करूँगा, लॉगिन करूँगा। तो अब यहाँ पर देखिए आपके पास जो इंटरफेस है वो फिर से ओपन हो चुका है और जो आपका जो लॉगिन है वहाँ पर अब वो हट जाएगा और आपके पास फिर से जो DIKSHA App है उसका जो पोर्टल है वो आपका ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर लिखा हुआ है welcome back ileana tech. तो यहाँ से फिर से आपको क्या करना पड़ेगा, अपना जो बोर्ड है वो आप सेलेक्ट करोगे igot हेल्थ, जो मीडियम है वो आप सेलेक्ट करोगे, मैं हिंदी इंग्लिश दोनों करता हूँ। जो आपकी जो क्लास है उसको मैं करता हूँ other state official and then मैं इसको क्या करता हूँ सबमिट करता हूँ एंड then मैं इसको क्या करता हूँ सेव करता हूँ। इससे क्या होगा कि जो आपकी जो प्रोफाइल है वो आपकी क्या हो जाएगी, फिर से सेव हो जाएगी। प्रोफाइल अपडेट सक्सेसफुली, तो हमारी जो प्रोफाइल है वो आपकी अपडेट हो चुकी है। यहाँ पर वो पूछेगा आपकी लोकेशन, अगर तो आपके मोबाइल में आपकी जो लोकेशन है वो ऑन है तो वो उसको ऑटोमेटिकली क्या कर लेगा, फेच कर लेगा। अदरवाइज़ यहाँ से आप अपनी स्टेट और अपने डिस्ट्रिक्ट है उसको आप सेलेक्ट करोगे एंड then उसको क्या करोगे, आप सबमिट करोगे। सबमिट करने के बाद फिर से आपके पास वही जो ऑप्शन आपके पास आ गया है। यहाँ से आप ऊपर से मीडियम सेलेक्ट कर सकते हो, यहाँ से आप अपनी जो अदर स्टेट ऑफिशियल है या फिर आपने कोई और ऑप्शन आपने सेलेक्ट करना है तो वो आप सेलेक्ट करके आप उसकी ट्रेनिंग आप क्या कर सकते हो, गेट कर सकते हो। यहाँ ट्रेनिंग में जाके आप क्या कर सकते हो, ट्रेनिंग ले सकते हो यहाँ से। तो यहाँ पर बहुत सारी वीडियोस आपके सामने हैं, आपके पास डिस्प्ले होंगी, तो वो आपकी जो है उसको आप ओपन कीजिए, उसको आप देखिए। एंड then ये थी हमारी आज की वीडियो कि आपने जो DIKSHA App है उसको आपने कैसे एक्सेस करना है। यहाँ पर आपके पास ऊपर सर्च का ऑप्शन भी है, अगर आपने कोविड नाइन्टीन के रिगार्डिंग कोई भी ट्रेनिंग लेनी है तो यहाँ पर आप कोविड नाइन्टीन आप यहाँ पर लिखिए, उसके रिगार्डिंग जो वीडियोज़ हैं, उसके जो रिजल्ट हैं, उसके रिगार्डिंग जो ट्रेनिंग्स हैं वो आपके सामने यहाँ पर क्या कर देगा, वो डिस्प्ले करवा देगा कोविड नाइन्टीन के ऊपर। तो देखिए यहाँ पर बहुत सारी वीडियोस आपके रिगार्डिंग आपको आ गई हैं, तो यहाँ से भी आप क्या कर सकते हो, उसकी ट्रेनिंग आप क्या कर सकते हो, एक्सेस कर सकते हो। तो ये थी हमारी आज की वीडियो रिगार्डिंग कोविड नाइन्टीन कि आपने कोविड नाइन्टीन के ऊपर जो वीडियो है वो आपने कैसे एक्सेस करनी है और आपने ट्रेनिंग है वो कैसे गेट करनी है। अगर आपको हमारी आज की वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें हमारे यूट्यूब चैनल ileana Tech को, और ऐसे ही लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। Thank you so much. जय हिंद।